युवा इकाई और जो छात्र इकाई है सी वाई एस एस उसने मिलकर के आज एक प्रोटेस्ट प्लान किया था। सीईटी के मुद्दे पे, रोज़गार के मुद्दे पे आज 25 लाख बेरोजगार इस हरियाणा के अंदर है, सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर है। तो जब तक मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जाएंगे, सरगना नहीं पकड़े जाएंगे, तब तक कैसे होगा? नौजवान अगर परेशानी में है, चाहे देश का हो चाहे पार्टी का हो, तो हम उसके साथ खड़े होंगे।
हरियाणा विधानसभा के सत्र का आज पहला दिन था और काफ़ी हंगामे भरा ये दिन रहा। और इस दिन के लिए कहा जा सकता है कि एक तरफ जिधर सदन के अंदर कार्रवाई शुरू होती है, सदन के बाहर जो कि हंगामा शुरू हुआ आम आदमी पार्टी द्वारा खास तौर पे एक प्रदर्शन किया गया। इस वक्त अशोक तंवर हमारे साथ मौजूद हैं। तंवर साहब, क्या कुछ मुद्दे हैं, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर आपको लगता है कि प्रदर्शन बाहर करना पड़ा, शायद उन मुद्दों के लिए अंदर चर्चा नहीं हो रही, या फिर कहा जाए कि सरकार द्वारा उन मुद्दों पे को अवॉइड करने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, सदन में क्या चर्चा होगी क्या नहीं चर्चा होगी, हम तो जनता के साथ जो चर्चा करके जो मुद्दे सामने आते हैं उनको सामने लाने की हमारी कोशिश थी। सदन के अंदर आम आदमी पार्टी हरियाणा में नहीं है, लेकिन बाहर मजबूत उपस्थिति है, लोगों के लिए हम लड़ते हैं। आज हमारी युवा इकाई और जो छात्र इकाई है सी वाई एस एस, उसने मिलकर के आज एक प्रोटेस्ट प्लान किया था कि हम सीईटी के मुद्दे पे, रोज़गार के मुद्दे पे आज 25 लाख बेरोजगार इस हरियाणा के अंदर है, सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर है, बार बार पेपर लीक होते हैं, एच एस एस सी उसमें घोटाला है, एच पी एस सी में घोटाले हैं, लोग पैसे लेते देते पकड़े जाते हैं, उसके बाद बरी हो जाते हैं, आँच ऊपर तक पहुंचती नहीं है, नीचे नीचे जो है वो दंडित होते हैं और बाद में क्योंकि मुख्य आरोपी तो वो है नहीं, तो जब तक मुख्य आरोपी नहीं पकड़े जाएंगे, सरगना नहीं पकड़े जाएंगे, तब तक कैसे होगा? तो इन मुद्दों को लेकर के आज हमारे साथियों ने प्रोटेस्ट किया। जो पुलिस ने कोशिश करके कुछ हमारे साथियों को वो अलग-अलग जगह भेज दिया, हिरासत में ले लिया है। अभी देखेंगे कहाँ कहाँ से, क्योंकि हमें भी आने के लिए रोक रहे थे अभी पुलिस वाले, हम तो उनको छुड़वाने के लिए और उनसे मिलने के लिए आ रहे थे कि नौजवान अगर परेशानी में है, चाहे देश का हो चाहे पार्टी का हो, तो हम उसके साथ खड़े होंगे। दूसरा, बाढ़ आई, पूरे हरियाणा के आधे ज़िले बाढ़ की चपेट में थे, बाढ़ग्रस्त घोषित हुए, लेकिन अभी भी ना तो उनका मुआवजा मिला है। कई इलाके ऐसे हैं, फतेहाबाद में आज भी चार चार पाँच पाँच फीट पानी खड़ा है। मुख्यमंत्री जी ने 15 अगस्त को झंडा वहाँ पर फहराया, हमें लगा कोई बड़ी घोषणा करेंगे वहाँ जा कर के, लेकिन कुछ नहीं हुआ, पानी यूं ही खड़ा है, मकान डूबे हुए हैं, लोग पलायन कर चुके हैं वहाँ से। मुआवजा जो फसलों का मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। दूसरा, जो फसली क्लेम है, जो बीमा योजना के तहत, फसल बीमा योजना के तहत आना चाहिए, केवल सिरसा ज़िले के 700 साढ़े सात सौ करोड़ रुपए बीमा कंपनियों को देना। अब कह रहे हैं टेक्निकल कमेटी, जो मंत्री हैं कृषि मंत्री कह रहे हैं टेक्निकल कमेटी, जब वो खाते से पैसा निकाल लेते हैं तब टेक्निकल कमेटी नहीं जाती है, लेकिन जब किसान को पैसा देना होता है तो टेक्निकल कमेटी आ जाती है। तो बाढ़ से प्रभावित जो फसलें ख़त्म होगी उनका भी देना चाहिए, जो पुराना एक एक डेढ़ डेढ़ साल का पेंडिंग है वो भी देना चाहिए। महिला उत्पीड़न जो खिलाड़ी है, मंत्री अभी भी यूं के यूं बरकरार हैं। तो ये तमाम मुद्दे थी, सड़कें टूटी पड़ी हैं।
तंवर साहब, एक ऐसा मसला है जो कि काफ़ी हाईलाइट तो हुआ, लेकिन उसके रिलेटेड कोई अभी तक चर्चा नहीं हो पा रही। नूह की हिंसा, नूह हिंसा को लेकर आपको क्या लगता है कि सदन में कोई चर्चा क्यों नहीं हो रही? सरकार जो कि इस मुद्दे पर चुप्पी क्यों साध के बैठी हुई है?
देखिए, मैं समझता हूँ कि इसमें कांग्रेस और भाजपा दोनों दोषी हैं। अगर आप वीडियो निकाल करके देखेंगे तो कांग्रेस के एमएलए भी इसमें शामिल थे, भड़काने में, उकसाने में कहीं ना कहीं पीछे उनका भी रोल होगा। और इसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी तो स्पष्ट तौर पे इस तरह की राजनीति करती ही करती है। तो सदन के अंदर चर्चा होनी चाहिए और हम यही कहेंगे कि जैसा मणिपुर हिंसा के ऊपर संसद में चर्चा वो नो कॉन्फिडेंस के माध्यम से हुई, लेकिन वो तो 10 साल का बखान कर दिया, कुछ सेकंड के लिए मणिपुर की बात हुई। अगर हम हरियाणा को बचाना चाहते हैं आगे भविष्य में भी जलने से, टूटने से, तो ये कोशिश होनी चाहिए वर्तमान सरकार की, विपक्ष की, कि गंभीरता के साथ उसके ऊपर चर्चा हो और जो लोग दोषी हैं वो सलाखों के पीछे जाएं, ना कि निर्दोष लोगों को भेज दें। जैसे 2016 में जब हरियाणा जला तो निर्दोष लोगों को रोहतक, झज्जर, कलानौर जो कई और इलाके थे वहाँ निर्दोष लोगों को पकड़ पकड़ करके अंदर डाल दिया।
जिन्होंने बताया कि आम आदमी पार्टी द्वारा किस किन किन मुद्दों को लेकर जो कि है धरना दिया गया और साथ ही साथ नूह की हिंसा पर जिस तरह की चुप्पी जो साधी गई है उसके लिए कहीं ना कहीं वो अपने आप में सवाल खड़े करता है, विरोधी दल पर भी और विपक्षी दल पर भी और साथ ही सत्ता पक्ष पर भी। कैमरामैन विवेकानंद के साथ अनमोल सिंह गुलाटी, world punjabi news, चंडीगढ़।